फिर वो मंत्री भी बन जाता है। मंत्री बना हुआ एक सीनियर जो वो शख्स है, जो कि चन्नी साहब है, फिर वो एक महिला आईएएस ऑफिसर को आपत्तिजनक मैसेज भेजते हैं। तो ऐसा चन्नी साहब में क्या है? फिर चन्नी साहब को रिवॉर्ड कर देती है पार्टी, चन्नी साहब मुख्यमंत्री बन जाते हैं। लाहौर बस रोकी जब हमारे सैनिकों के गले काटे गए थे, सब कुछ तो मैंने किया, चन्नी ने क्या किया? तो मुझे रिवॉर्ड करने की बजाय मुझे ये नोटिस। और चन्नी जिसने कांग्रेस को खत्म कर दिया, खुद को खुद को कहते हैं कि मैं सुदामा हूं। ऐसा कौन सा सुदामा हो गया भाई जिसके घर से दस करोड़ रुपया मिला हो? घर घर ਚੱਲੀ ਗੱਲ चन्नी करदा मस्ते। पर आज जलंधर में घर घर में ये स्लोगन हो गया है, घर घर ਚੱਲੀ ਗੱਲ चन्नी करदा गंदी गल।
फिल्लौर से विधायक विक्रमजीत सिंह चौधरी हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं। सर, सुर्खियों में हैं आप। जलंधर में जिस तरीके से बागी तेवर दिखाया आपने और जिस तरीके से पोस्टर वॉर अब छिड़ गया है, किस तरीके से देखते हैं? बड़ा मुश्किल है अपनों के खिलाफ बोलना।
नहीं, मैंने कोई बागी तेवर नहीं दिखाए। मैंने तो पार्टी प्लेटफॉर्म पे पार्टी की स्टेट लीडरशिप, पार्टी की नेशनल लीडरशिप से जाके यही बेनती किया था कि जलंधर पार्लियामेंट सीट पे आप हमें मौका दीजिए, क्योंकि हमने पार्टी को ये सीट 2014 में जीत कर दी, 2019 में जीत कर दी, और 2023 में मेरे पिता जो सांसद थे जलंधर से, श्री राहुल गांधी जी की यात्रा में, भारत जोड़ो यात्रा में उनका उनका निधन हुआ। उन्होंने अपने ਅਖੀਰਲੇ, ਜੋ ਪੰਜਾਬੀ ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਅਖੀਰਲੇ ਸਾਹ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਦੇ ਹੱਥਾਂ 'ਚ ਲਏ। फिर पार्टी ने बाई इलेक्शन बाई इलेक्शन हमें हमें कहा कि आप लड़ेंगे। तो मैं पार्टी को यही बेनती कर रहा था कि जब पार्टी भी जानती है, सब लोग जानते हैं कि बाई इलेक्शन ज़्यादा तौर जो स्टेट में या देश में सरकार होती है वो जीतती है। तो अगर हम अपने पिता की मौत के बाद मृत्यु के बाद उस हालात में बाई इलेक्शन लड़ते हैं, तो ये जो जनरल इलेक्शन है उसमें भी पार्टी हमें कंसिडर करे। मेरी तो इतनी ही बात थी। और फिर मैंने पार्टी को कहा कि आप जिस शख्स को यहां से टिकट देना चाह रहे हो, उस शख्स का जो ट्रैक रिकॉर्ड है वो ठीक नहीं है, उसका पर्सनल रिकॉर्ड अच्छा नहीं है, उसका पॉलिटिकल रिकॉर्ड अच्छा नहीं है। एक आदमी कांग्रेस पार्टी के खिलाफ चुनाव लड़ता है, शिरोमणि अकाली दल का एसोसिएट मेंबर बन जाता है, फिर शिरोमणि अकाली दल को छोड़ के पीपीपी में चल जाता है, फिर वो कांग्रेस में आके लीडर ऑफ ऑपोजिशन बन जाता है, फिर वो मंत्री भी बन जाता है। मंत्री बना हुआ एक सीनियर जो वो शख्स है, जो कि चन्नी साहब हैं, फिर वो एक महिला आईएएस ऑफिसर को आपत्तिजनक मैसेज भेजते हैं और फिर माफी लिखती रूप पे भी मांगते हैं। तो ऐसा चन्नी साहब में क्या है? फिर चन्नी साहब को रिवॉर्ड कर देती है पार्टी, चन्नी साहब मुख्यमंत्री बन जाते हैं। मुख्यमंत्री बने हुए उनकी लीडरशिप में कांग्रेस चुनाव लड़ती है। 117 सीटों में से कांग्रेस 18 सीटों पे आ गिरती है। चन्नी साहब अपनी जमानत नहीं बचा सके। चन्नी साहब दो सीट से लड़ते हैं, दूसरी सीट से भी हार जाते हैं। 34 हमारी रिजर्व सीट्स हैं, 34 सीटों में से 5 रह जाते हैं, उसमें से एक मैं हूं।
उसमें एक आप हैं।
जो धारीवाल साहब फगवाड़ा से हैं उनको ये हराने का काम करते हैं। जो चब्बेवाल साहब आज आम आदमी पार्टी में चले गए उनको ये हराने का काम करते हैं। दूसरे दो तो कैंडिडेट ही इनके थे, क्योंकि एक तो मैडम अरुणा चौधरी जी इनकी रिश्तेदार हैं, उनको तो हरा नहीं सकते थे। दूसरे जो इन्होंने बड़ा एक अन्याय किया चन्नी जी ने, मोहिंदर सिंह केपी साहब जो कांग्रेस के मंत्री भी रहे, जिनके फादर का टेररिज्म में उस काले दौर में उन्होंने पार्टी को अपनी जान दी, उन्होंने गोली का निशाना बने, उनके रिश्तेदार होते हुए उनको डिप्टी कमिश्नर ऑफिस में कहा जाता है कि आप जाके फाइल भरिए, कांग्रेस का सिंबल आ रहा है, पर सिंबल दे दिया जाता है कोटली साहब को, जो बीएसपी से निकाले जाते हैं और चन्नी साहब से ले कैंडिडेट होते हैं। तो ये सब बातें मैंने पार्टी को बेनती की कि ऐसा मत कीजिए।
टिकट मांगना तो कोई अपराध नहीं है, मगर पार्टी ने आपको सभी पदों से निष्कासित कर दिया। ये सजा किस बात की? टिकट मांगने की सजा है ये?
देखो, सजा अगर आप कोई गुनाह करो तो सजा मिलती है, कभी ना कभी सजा मिल जाती है। मेरा गुनाह क्या है? क्या मेरे बाप का बलिदान नहीं? कल प्रियंका जी का एक स्टेटमेंट सुना, जिन्होंने, जिस स्टेटमेंट में उन्होंने कहा कि मेरे मां का मंगलसूत्र देश को समर्पित हुआ है, उनका एक बड़ा बलिदान है। हम कहते हैं उनका बड़ा बलिदान, तो क्या मेरी मां का मंगलसूत्र पार्टी को समर्पित नहीं हुआ? पार्टी की यात्रा में, पार्टी के प्रोग्राम में, राहुल गांधी की यात्रा में मेरे बाप की जान नहीं गई? और अगर मेरी मां, जिसके बारे में ये अब कह रहे हैं कि वो भारतीय जनता पार्टी में चले गई, तो क्या गलत किया उन्होंने? जिस पार्टी के लिए सारी जिंदगी लगा दी, जिस पार्टी को हमारे पिता ने अपनी जान दे दी, मेरे पिताजी को कहते कि ये सत्तर साल का आदमी था, यात्रा एक बहाना बना, मैं तो उसको सह गया, पर मेरी मां नहीं सह पाई, तो उन्होंने वो फैसला लिया और मैं उनके साथ हूं। मां से ऊपर कुछ नहीं।
तो क्या अब आप भाजपा शामिल हो सकते हैं?
मैंने पहले भी बताया है कि मेरे पास कांग्रेस का कोई नॉमिनेटेड पद नहीं था।
जी।
मैं पहले जिला अध्यक्ष बना, मैं इलेक्टेड था। मैं स्टेट प्रेसिडेंट यूथ कांग्रेस का बना, पूरे स्टेट में कांग्रेस का झंडा लेकर घूमा, पैदल यात्रा की, फ्लैगशिप प्रोग्राम पे काम किया, बादल साहब की एम्बुलेंस से फोटो उतारी, लाहौर बस रोकी जब हमारे सैनिकों के गले काटे गए थे, सब कुछ तो मैंने किया। चन्नी ने क्या किया? तो मुझे रिवॉर्ड करने के बजाय मुझे ये नोटिस, और चन्नी जिसने कांग्रेस को खत्म कर दिया, खुद को खुद को कहते हैं कि मैं सुदामा हूं। ऐसा कौन सा सुदामा हो गया भाई जिसके घर से दस करोड़ रुपया मिला हो? ऐसा कौन सा सुदामा है? मैंने पहले भी कहा यह सुदामा नहीं है, ये शकुनी है। और जलंधर में जो कर दिया उनके आने से आज चौधरी परिवार, आज केपी परिवार तहस नहस कर दिया चन्नी साहब ने। तो पार्टी क्या देख रही है चन्नी साहब में?
आपने आला कमान से मिलने की कोशिश क्यों नहीं की, उनको बताने की कोशिश क्यों नहीं की?
तो आपको मैं क्या कह रहा हूं, मेरी माता जी को ये फैसला लेने के लिए मजबूर किया गया। एक साल से राहुल गांधी से टाइम मांग रही थी मेरी मां।
जी।
राहुल गांधी मेरे पिता के देहांत के बाद तो बहुत वहां हमारे घर भी आए, उनके संस्कार पे भी आए, हमें जम्मू कश्मीर भी यात्रा में बुलाया, फोटो भी कराया, प्रेस में भी दिया, क्योंकि यात्रा तो भारत जोड़ो यात्रा नेशनल मीडिया पे तो दिख नहीं रही थी। एक दिन दिखी सिर्फ जिस दिन मेरे पिता का देहांत हुआ, उस वक्त तो हम उनको अच्छे लग रहे थे। जब हम बाई इलेक्शन हार जाते हैं, एक साल में सैकड़ों चिट्ठियां लिखी, उनके स्टाफ को सैकड़ों बार मैसेज किए भी भाई हम इलेक्शन लड़े, आपने हमारे को उन प्र-, उन सर्कमस्टांसेस में इलेक्शन लड़ने को लिए कहा जिस टाइम हमारे पिताजी की मृत्यु हो गई थी। ऐसा एक माहौल था, हम उस माहौल में भी पार्टी के लिए लड़े। तो अगर हम सरकारों के खिलाफ बाई इलेक्शन लड़ रहे हैं तो जनरल इलेक्शन में हमें इग्नोर क्यों किया जा रहा है? क्या हम 14 नहीं जीते? क्या हम 19 नहीं जीते? क्या हम 22 नहीं जीते? मैंने तो ये भी कह दिया था कि हमें नहीं देना तो किसी को, ऐसे आदमी को तो दो जो कांग्रेस के साथ जुड़ा हुआ है। महेंद्र सिंह केपी को दे देते, वो पहले प्रधान रहे हैं, सीडब्ल्यूसी के मेंबर रहे, एमपी रहे। तो चन्नी में ऐसा क्या देखा पार्टी ने?
आप उनसे हाँ,
एक फेल्ड लीडर, एक मी टू एक्यूज, मैं नहीं कह रहा, आप, आप, आप देखिए, उनको पूछिए क्या वो मी टू एक्यूज है कि नहीं, क्या उन्होंने, क्या उन्होंने माफी मांगी कि नहीं?
पोस्टर आपने लगवाए हैं?
ये पोस्टर की बात कर रहे हैं, पोस्टर मैंने क्या लगाने, पोस्टर तो अब लोग आ रहे हैं चमकौर साहब से आके लगा रहे हैं, क्योंकि चमकौर साहब वालों को इनकी असलियत पता है, वो लोग आके पोस्टर लगा रहे हैं। और ये पोस्टर, ये कल मैंने वहां सुना, मैंने वो बोला भी कि पहले चन्नी साहब ने एक स्लोगन दिया था, घर घर चली गल चन्नी करदा मसले हल, घर घर चली गल चन्नी करदा मसले हल। पर आज जलंधर में घर घर में ये स्लोगन हो गया है, घर घर चली गल चन्नी करदा गंदी गल। तो ऐसे व्यक्ति को कांग्रेस पार्टी क्यों प्रमोट कर रही है, ये मेरा सवाल है। और मापदंड vikram chaudhary के लिए क्यों? आज आपके 8 टिकट अनाउंस हुआ है, उसमें से 6 लोग वो हैं जो कांग्रेस के खिलाफ चुनाव लड़ चुके हैं, एमपी बन चुके हैं, एमएलए बन चुके हैं। यामिनी जी कौन है? आम आदमी पार्टी से लड़ी। डॉक्टर गांधी कौन है? आम आदमी पार्टी के एमपी रहे। जीत महेंद्र सिंह सिद्धू जी कौन है? शिरोमणि अकाली दल से एमएलए रहे, 2 पिछले चुनाव अकाली दल से लड़े। ये मैडम, मैडम अमरजीत कौर, ये कौन है? जगराओं से मलकीत दाखा जी हमारे सीनियर दलित लीडर थे, उनके खिलाफ लड़ी ये चुनाव। इनके, इन, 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 इनके पास क्या है जो कांग्रेस के उन परिवारों के पास नहीं है?
बेशक हमारे पास पैसे नहीं हैं, हम अमीर नहीं हैं, पर हम दिल के अमीर हैं और हम वफादार हैं।
आप क्या भाजपा शामिल होंगे?
आप संगरूर में टिकट देते हैं सुखपाल सिंह खैरा जी को। सुखपाल सिंह खैरा जी जब आम आदमी पार्टी के विधायक बन के एलओपी थे, क्या कुछ कहते थे तो वो? आज कांग्रेस के ये हालात हो गए हैं, जिन लोगों ने राहुल गांधी को पप्पू का नाम दिया, जो लोग कहते थे कि डॉक्टर मनमोहन सिंह सरदार है पर असरदार नहीं, आज कांग्रेस पार्टी ऐसे लोगों को मंत्री बनाती है, प्रधान बनाती है। आज कांग्रेस की ये हालात हो गए हैं।
विक्रमजीत जी, एक सवाल कि क्या अब आप भाजपा में शामिल होंगे? क्योंकि माता जी ने तो भाजपा का दामन थाम लिया, अब क्या आपके पास आगे राजनीतिक रास्ता रहेगा?
हम कोई राजनीति में नए नहीं हैं भाई साहब। हमारे दादाजी ने राजनीति में 1926 में कदम रखा था। पार्टीशन से पहले दो बार चुनाव लड़े और पैंतालीस, उन्नीस सौ पैंतालीस में बतौर इंडिपेंडेंट एमएलए बने। जॉइंट हिंदुस्तान पाकिस्तान का बंटवारा नहीं हुआ था उस समय के हम राजनीति में हैं। 16 विधानसभा चल रही है ये सोलहवीं, और सोलहवीं रिप्रेजेंटेशन है हमारी। अगर हमारा गला हमारे घर आके कोई दबाने का काम करेगा तो हम क्या करेंगे? हमारे को हमारे माँ बाप ने, हमारे बुजुर्गों ने ये संस्कार दिए हैं कि लोगों की इज्जत करो, बड़ों का सत्कार करो, पर स्वाभिमान पे, सेल्फ रिस्पेक्ट पे कॉम्प्रोमाइज मत करो। तो मैं अपने बुजुर्गों के दिखाए मार्ग पे चल रहा हूं। मेरे इलाके के लोगों ने मुझे पांच साल के लिए विधायक बनाया है। दो साल हो गए और मैं दो साल उनके लिए लड़ाई लड़ रहा हूं विधानसभा में, और अगले तीन साल भी लड़ूंगा। और ये कुछ जो लोग प्रगट सिंह जैसे, जो शिरोमणि अकाली दल के प्रोडक्ट हैं, बादल साहब, बड़े बादल साहब ने डायरेक्टर स्पोर्ट्स बनाया, इलेक्शन लड़ाया, एमएलए बनाया, वो सवाल मेरे पे कर रहे हैं, मेरे पे सवाल कर रहे हैं। अकाली दल से विधायक रह के कांग्रेस में आते हैं, चंद सालों में आज कांग्रेस की कमान उनके पास जा रही है। चन्नी साहब की कैंपेन कौन चला रहा है? एक तरफ प्रगट सिंह जो अकाली दल से एमएलए रहे, दूसरी तरफ कौन? सुखविंदर कोटली जो मेरे पिता के खिलाफ बीएसपी से भी लड़े, बीएसपी से निकाले भी गए, और चन्नी जी ने केपी साहब की शहादत कर दी पॉलिटिकल, उसको टिकट दे दी, आज वो एमएलए है। तो एक तरफ टर्न कोट, दूसरी तरफ टर्न कोट, सबसे बड़ा टर्न कोट चन्नी जी खुद, वो हमारे को नसीहत दे रहे हैं। इनको कहिए ढके रहो, ढके रहो।
स्पष्ट शब्दों से आखिरी सवाल, अगर आप बेबाक तरीके से इसका जवाब दे दें। माता जी ने बीजेपी में शामिल हुई हैं, आप बीजेपी में शामिल हो रहे हैं और हो रहे हैं तो जलंधर से जो बीजेपी के उम्मीदवार हैं सुशील रिंकू, उन्हें सपोर्ट करेंगे?
ये सब कुछ आपको आज ही बता देंगे क्या? अभी 30-35 दिन की कैंपेन चल रही है, आने वाले समय में बहुत कुछ बताएंगे।
चन्नी जी कहते हैं आप उनसे हाथ नहीं मिलाते।
चन्नी साहब से मैंने क्यों हाथ मिलाना है? मैंने तो उनके, उनको प्रणाम भी करता हूं और मैं अपने इलाके के लोगों को, बुजुर्गों को प्रणाम करता हूं, हाथ नहीं मिलाता उनसे, उनके पैरों को हाथ छूता हूं, अपने हम उम्र लड़कों को गले लगाता हूं। मेरे लिए बुजुर्गों की इज्जत करना, नौजवानों के साथ खड़े होना, अपनी माताओं बहनों का सत्कार करना, ये सिखाया है मुझे। और चन्नी साहब के हाथ कहां जाते हैं ये आप सब जानते हैं। मुझे मत बताएं कि हाथ कौन मिलाता है और हाथ गलत जगह कौन लेके जाता है।
धन्यवाद हमसे बातचीत करने के लिए। तो आप सुन रहे थे बेबाक अंदाज में विक्रमजीत सिंह चौधरी को, जिन्होंने News18 के साथ खास बातचीत की। नई दिल्ली से कैमरामैन सोनू मंडल के साथ मैं रवि मिश्रा, News18।